इस वीडियो में आप देखोगे टॉप सिक्स बेस्ट कार फ़र टॉल पीपल इन इंडिया नमबर सिक्स पर है मारूती सुजुकी वैगनार मारूती सुजुकी वैगनार में हमें दो बेसिक्स कंप्लाइंट्स के इंजन देखने मिल जाते हैं सबसे पहला 1.0 लिटर 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन और दूसरा 1.2 लिटर पेट्रोल इंजन जो की 83 PS का पावर और 113 नम का टॉल्क जनेट करता है इन दोनों ही इंजन में हमें 5-speed manual और automatic gearbox देखने मिल जाते हैं मारती वैगनर में हमें 1.0 लिटर का CNG विरेंड भी देखने मिल जाता है नमबर फाइफ पर है Hyundai Grand i10 Neos Hyundai Neos में हमें B6 compliant petrol और diesel दोने ही इंजन देखने मिल जाता है 1.2 लिटर पेट्रोल इंजन 83 PS का पावर और 114 नम का टॉल्क जनेट करता है और वही diesel इंजन 75 PS का पावर और 190 नम का टॉल्क जनेट करता है इस कार के दोने ही इंजन में हमें 5-speed manual और 5-speed automatic transmission देखने मिल जाती है इस कार में हमें औरा का 1.0 लिटर टर्बो पेट्रोल इंजन में देखने मिल जाता है जो कि 100 PS का पावर और 172 नम का टॉल्क जनेट करता है नमबर 4, मारूती सुजुकी CS मारूती CS में हमें 1.5 लिटर पेट्रोल इंजन देखने मिल जाता है जिसका इंजन 1462 CC का है इस कार का मालेज अरॉण 20.65 किरोमेटर का है की features की बात करते हैं नमबर 3 पर है फॉर्ड इकोस्पोर्ट में PS6 कंप्लेंट के दो इंजन देखने मिल जाते है सबसे पहले 1.5 लिटर पेट्रोल इंजन जो कि 122 PS का पावर और 149 नम का टॉल्क जनेट करता है और 1.5 लिटर डीजल इंजन जो कि 100 PS का पावर और 215 नम का टॉल्क जनेट करता है इन दोने ही वेरियंट्स में हमें 5-speed manual और 6-speed automatic gearbox ये option देखने मिल जाते है की features की बात करतो इस कार में हमें automatic climate control, auto projected heat lamps, cruise control जैसे कई और features देखने मिल जाते है नमबर 2 पर है MG Hector MG Hector में हमें BS6 complaint के diesel और petrol engine देखने मिलते है 1.5 लिटर टर्गो चार्च petrol engine जो कि 143 PS का पावर और 250 नम का टॉल्क जनेट करता है और दूसरा 2.0 लिटर diesel engine जो कि 170 PS का पावर और 350 नम का टॉल्क जनेट करता है की features की बात करतो इस कार में हमें standard safety feature, dual front airbags, ABS with EBD, rear parking sensors जैसे कई और features देखने मिल जाते है नमबर 1 पर है Tata Harrier Tata Harrier में हमें 2.0 लिटर diesel engine देखने मिलते है ये engine 170 PS का पावर और 350 नम का टॉल्क जनेट करता है इस कार में हमें 6-speed manual और 6-speed torque converter gearbox देखने मिल जाता है की features की बात करतों इस कार में हमें panoramic sunroof, dual tone alloy wheels, auto dimming RVM जिसे कई और features भी देखने मिल जाते है